नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel SAXENA CP CLASSES में। दोस्तों मेरा नाम है चंद्र प्रकाश और आज की वीडियो में दोस्तों मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो दोस्तों, इसमें से एक या दो नंबर का क्वेश्चंस हर बार परीक्षाओं में पूछा ही पूछा जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसमें से आपको एक क्वेश्चंस जरूर आएगा दोस्तों परीक्षा में पूछने के लिए। तो यहाँ से अगर देखा जाए दोस्तों इस वीडियो से आपके एक या दो नंबर ऑटोमेटिक क्लियर हो जाते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करने से पहले यदि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो दोस्तों पसंद आएगा तब आप वीडियो को लाइक करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट छोड़ना मत भूलिएगा दोस्तों। तो ज़्यादा ना बात करते हुए दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं। दोस्तों यह आपका जो चैप्टर है 16 है दोस्तों कि वृत्त की छेदक रेखा, स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु की अवधारणा, ये तीन क्वेश्चंस आपसे इसमें से पूछ सकता है दोस्तों। तो पहला टॉपिक आपका ये है दोस्तों छेदक रेखा, जिसको सेकंड बोलते हैं दोस्तों। छेदक रेखा क्या होती है, तो इसका परिभाषा हमने लिखा है दोस्तों, वह रेखा जो वृत्त के अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती हो छेदक रेखा कहलाती है। कहने का मतलब यह है दोस्तों, यहाँ देखिए मैंने आपका वो किया है, मतलब वह रेखा, ये मान लेते हैं आपका एक रेखा है, कौन सी रेखा आपका एल है, ठीक है। अब इसमें लिखा दोस्तों वृत्त के अलग अलग बिंदु, तो इसमें एक देखिए अगर वृत्त देखा जाए दोस्तों, एक बिंदु आपका ये ए था, ये पॉइंट पर वृत्त का एक बिंदु ए था और दूसरा बिंदु क्या था दोस्तों यहाँ पर था। अब इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसको टच नहीं कर रही, जैसे मेरा ये हाथ है ना, इस हाथ को देखिए, अगर मैं इस पेन को ऐसे ऐसे करूं, इस मार्कर को, ये ऐसे एकदम पार कर जाए, मतलब इधर भी ये बचा रहे और इधर भी बचा रहे, ये तो पार कर गया। छेदक रेखा मतलब क्या, मतलब उसको पार करते हुए एकदम बाहर निकल जाए। तो दोस्तों देखिए ये रेखा यहाँ से आई और यहाँ से इसको पार गई और इसको भी पार करके ये बाहर निकल गई। तो ये जो लाइन आपका एल था दोस्तों, ये क्या होगी, छेदक रेखा कहलाएगी। ये जो एल है पूरा यहाँ से यहाँ तक, ये क्या कहलाएगी दोस्तों, आपका छेदक रेखा कहलाएगी। फिर समझने की कोशिश करिए तो वही लिखा है दोस्तों कि वह रेखा जो वृत्त के अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। प्रतिच्छेद मतलब दोस्तों उसको एकदम पार करते हुए, जैसे मैं कोई तलवार अगर मैं मारूं मैं अपने पेट में, तो ये तलवार क्या हो दोस्तों, इधर भी रहे और इधर पार करते हुए मेरे बाहर निकल जाए, तो वह जो तलवार होगी दोस्तों उसको क्या बोल देंगे, छेदक रेखा या छेदक कुछ भी बोल सकते हैं। बातें समझ में आई दोस्तों कि वह रेखा जो वृत्त के अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती हो छेदक रेखा कहलाती है। कहने का मतलब दोस्तों जैसे ये आपका एक ये वृत्त हो गया, अब ये रेखा जैसे देखिए ये रेखा यहाँ आई और इसको करते हुए एकदम बाहर निकल गई, तो ये जो रेखा आपकी जो हुई होगी दोस्तों, मान लेते हैं ये रेखा आपका एल है, तो ये रेखा क्या कहलाएगी आपकी, छेदक रेखा। क्या कहलाएगी दोस्तों आपका, छेदक रेखा कहलाएगी। तो समझ में आया होगा दोस्तों, इसको अच्छी तरह से लर्न कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये पूछा ही जाता है हर एक परीक्षाओं में दोस्तों, इससे एक नंबर का क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। दूसरा दोस्तों कि स्पर्श रेखा एवं स्पर्श बिंदु, tangent and point of contract. तो ये क्या होता है दोस्तों, स्पर्श रेखा और स्पर्श बिंदु क्या होता है, इसको भी समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। स्पर्श रेखा में स्पर्श बिंदु क्या है दोस्तों, कि ऐसी रेखा जो वृत्त के एक बिंदु को प्रतिच्छेद या स्पर्श करती हो। कहने का मतलब दोस्तों ये वृत्त है, ठीक है, अब इसका एक पॉइंट हम मान लेते हैं, ये आपका P है, ये पॉइंट क्या है आपका दोस्तों, P है। तो वह रेखा जो ऐसे देखिए आ रही है और इसको ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट को टच करते हुए ऐसे निकल जाए। बातें समझ में आई दोस्तों कि ऐसी रेखा, जैसे मान लेते हैं ये रेखा हो गई, ये मेरा पॉइंट है हाथ का, जब ऐसे आए ये रेखा ऐसे देखिए टच कर रही है ना, एक ही पॉइंट को टच कर रही है, तो ऐसी रेखा जो वृत्त के किसी एक बिंदु को प्रतिच्छेद करे, प्रतिच्छेद करने का मतलब दोस्तों उसको टच करे या स्पर्श करती हो, तो उस स्पर्श रेखा, तो यह जो स्पर्श रेखा है, यह जो रेखा है दोस्तों, यह जो रेखा स्पर्श कर रही है ना, यह जो रेखा कहलाएगी दोस्तों, ये क्या कहलाएगी, स्पर्श रेखा कहलाएगी। क्या कहलाएगी, स्पर्श रेखा कहलाएगी। बातें समझ में आई? देखिए एक पॉइंट पे इसको टच कर रही है, जैसे देखिए यहाँ पर मैंने किया है, तो पॉइंट क्या है आपका, यहाँ पी है, तो यह रेखा एल थी, ये देखिए पॉइंट यहाँ पर एक ऐसे टच करते हुए इधर चली गई, तो यह जो रेखा एल होगी दोस्तों, ये क्या कहलाएगी, स्पर्श रेखा कहलाएगी। लेकिन, लेकिन यह जो रेखा होगी जिस पॉइंट पर टच की होगी, जिस पॉइंट पर यह क्या कर रही होगी, छू रही होगी, छू रही होगी, वह जो पॉइंट कहलाएगा वह स्पर्श बिंदु कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों, स्पर्श बिंदु कहलाता है। देखिए यहाँ लिखा तथा जिस बिंदु पर स्पर्श करती है, तो स्पर्श कहाँ कर रही है, जैसे मान लेते हैं, अब समझने की कोशिश करिए, ये पॉइंट आपका मैंने ले लिया, ठीक है, ये पॉइंट आपका पी है, अब यहाँ पर रेखा आ रही है, ठीक है, सॉरी यह रेखा ऐसे आ रही है, देखिए यहाँ पर ऐसे टच करती हुई चली गई, तो इस कहीं ना कहीं यह जो रेखा थी कहीं ना कहीं पॉइंट पर इसको छुई ना, तो ये पॉइंट कौन सा था, ये पी पॉइंट था। तो जिस बिंदु पे ये छुई दोस्तों, यह बिंदु क्या था, स्पर्श बिंदु। जिस जैसे देखिए ये जिस बिंदु पे ऐसे टच कर रही है, यह जो बिंदु कहलाएगा क्या कहलाएगा, स्पर्श बिंदु। जैसे हम खड़े हैं, कोई आकर के हमारे शरीर के जिस अंग को छुएगा, ऐसे ये कहलाएगा, तो मेरे शरीर के किसी न किसी पार्ट को छुआ, तो जिस पार्ट को छुएगा दोस्तों वो क्या कहलाएगा, स्पर्श पार्ट का या स्पर्श बिंदु कहलाएगा। ये समझ में आई दोस्तों, अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। तो इस छेदक रेखा क्या होती है दोस्तों, जो क्या करे एकदम मैं तलवार मारा पार हो गई, ठीक, या मैं को ये रेखा रेखा आई बस इसको पार करते हुए चली गई, तो इसको छेद करते हुए चली गई। तो वह रेखा जो वृत्त के अलग अलग बिंदुओं पर क्या करती हो, प्रतिच्छेद करती हो, उसे क्या कहलाते हैं दोस्तों, छेदक रेखा। यहाँ पर जैसे देखिए पॉइंट ए है, यहाँ पॉइंट बी है, तो दो प्रतिच्छेद बिंदु हो गए दोस्तों। तो इन दोनों बिंदुओं पर एक पॉइंट बिंदु था ए और दूसरा क्या था बी, तो ये एल रेखा क्या है, दोनों बिंदु पर इसको क्या की है, छेद की है, तो इसलिए एल क्या कहलाएगी दोस्तों, छेदक रेखा कहलाएगी। और स्पर्श बिंदु रेखा क्या होती है दोस्तों, जिस पॉइंट पर, या फिर बोल सकते हैं दोस्तों ये एक ही पॉइंट पर क्या करेगी, स्पर्श करेगी वृत्त के, तो वह जो स्पर्श रेखा से क्या करेगी, जिस पॉइंट पे क्या करेगी, ऐसी रेखा जो वृत्त की किसी एक बिंदु को क्या करे, स्पर्श करती हो, वृत्त का एक ही बिंदु को स्पर्श करेगी, ठीक। तो वृत्त के किसी एक बिंदु को क्या करती हो, स्पर्श करती है या प्रतिच्छेद करती हो, तो वह रेखा जो कहलाएगी दोस्तों वो स्पर्श रेखा। और जिस बिंदु पर, जिस बिंदु पर क्या करती है, वो स्पर्श करती है, वह जो बिंदु कहलाता है दोस्तों, जैसे यहाँ देखिए पी है, ये क्या कहलाएगा दोस्तों, स्पर्श बिंदु कहलाएगा। तीसरा होगा दोस्तों, अब क्या होगा, छेदक रेखा स्पर्श रेखा एवं स्पर्श बिंदु की अवधारणा, उसको देखिए दोस्तों। स्पर्श रेखा की अवधारणा, स्पर्श रेखा की अवधारणा में क्या है दोस्तों, इसको समझने की कोशिश करिएगा। ये मैंने चित्र जो बनाया है, इस चित्र को समझने की कोशिश कर लीजिएगा। पहला जो, पहली संभावना इसको देखिए, पहली संभावना जो है उसको देखिए कि मान लेते हैं कि कोई एक आपका क्या है, एक वृत्त है, ठीक है, और जो कोई रेखा है और वो छेदक रेखा ए बी है, क्या दोस्तों, ए बी है, और ये जो पॉइंट मतलब जो दोस्तों जो छेदिक छेद करती है, प्रतिच्छेद करती है, एक पॉइंट पी है और दूसरा पॉइंट क्यू है। ये बातें समझ में आई। अब ऐसी स्थिति आ जाए दोस्तों, या फिर ये इस इस प्रकार से परिभ्रमण करे कि यह जो छेदक रेखा है ना दोस्तों, जब भी हम इसको करें तो हर बार ये क्या करे, पॉइंट पी से होकर जाए। क्या दोस्तों, पॉइंट मतलब बिंदु पी से होकर के जाए, लेकिन यह जो पॉइंट हमेशा क्या हो, ऐसे घूमती हुई इसी की तरफ गुजरे, चाहे इधर जाए चाहे इधर जाए, लेकिन हमेशा जब हम इसे करेंगे तो इस पॉइंट से इसे थोड़ा दूर ऐसे हटती जाए। हर बार अगर हम करें तो हर बार हटती जाए। तो अगर हम देखेंगे दोस्तों तो पहली प्रतिच्छेदन जो बिंदु था आपका क्या था दोस्तों, पी और क्यू था, ठीक। लेकिन दूसरा जो प्रतिच्छेदन बिंदु होगा तो ये भी तो क्यू तो नहीं होगा, मान लेते हैं ये पॉइंट क्या हो जाएगा, क्यू वन हो जाएगा। तो दूसरा प्रतिच्छेदन बिंदु क्या हो जाएगा दोस्तों, पी और क्यू वन हो जाएगा। इसी प्रकार से जब हम तीसरी स्थिति करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आएगी ये देखा, हम क्या कर रहे हैं कि हर स्थिति में वो पॉइंट पी से ही गुजरे, ये पी से गुजरे, लेकिन ये जो पॉइंट क्यू है ना उसको हमेशा छोड़ती चली जाए और हमेशा इस पॉइंट पी की ओर क्या करे, अग्रसर हो। समझ में आया दोस्तों? तो जब अग्रसर हो तो ये पॉइंट क्या हो जाएगा, क्यू टू मान लेते हैं। तो दूसरा पॉइंट तीसरी स्थिति में क्या हो गया दोस्तों, पी और क्यू टू हो गया, ठीक। अब तीसरा पॉइंट अगर मैं इसे करूं दोस्तों तो ये मान लेते हैं, ये मान लेते हैं ये पॉइंट कहां पर आ जाता है आपका, ये क्यू थ्री क्यू थ्री। समझ में आ रही है दोस्तों? तो ये क्या है, स्पर्श रेखा की अवधारणा है। अगला पॉइंट क्या होगा, पी और क्यू थ्री हो गया। लेकिन एक ऐसी स्थिति आप देख रहे हैं दोस्तों, अगर ये ऐसे ही आए, फिर मान लेते हैं ये आपका ऐसे जा करके यहाँ पर काटती है, तो ये मान लेते हैं पॉइंट क्या हो जाएगा, क्यू फोर, और पॉइंट यहाँ पर क्या है दोस्तों, पी, पी और क्यू फोर हो गया। लेकिन अब इसको और अगर हम करें दोस्तों तो ये पॉइंट पी से ही गुजरेगी। और अब ध्यान रखिएगा लास्ट स्टेज में क्या हुआ दोस्तों कि यह रेखा पॉइंट पी से हमेशा गुजरे, लेकिन एक ऐसी स्थिति हमारे पास आई दोस्तों कि यह जो रेखा P थी, यहाँ क्या थी, छेदक रेखा थी। ये सब क्या थे, ए बी। यह जो रेखा आपका ए बी था, ये रेखा ए बी ही है। देखिए ध्यान मत दीजिएगा कि ये जो जितनी भी रेखाएं हैं दोस्तों ये क्या है, ए बी ही हैं। एक ऐसी स्थिति आई दोस्तों, अगर इसको हम ऐसे ही करते रहें, लेकिन यह रेखा हम हर बार क्या कर रहे, पॉइंट पी से ही गुजरे, इस पॉइंट क्यू से नहीं। तो एक ऐसी स्थिति आपको देखने को मिली कि जब यह छेदक रेखा किस चीज में बदल गई दोस्तों, स्पर्श रेखा में। क्योंकि इस पर देखिए यहाँ पर टच ही तो कर रही है, छेद थोड़ी ना कर रही है, स्पर्श ही तो कर रही है। तो ऐसी स्थिति आ जाती है दोस्तों, तो यह क्या है, ई मान लेते हैं ई एफ हो गई, ये जो छेदक रेखा हो गई, मान लेते हैं ई एफ नाम दे देते हैं या ए बी ही नाम देते हैं। तो ऐसी संभावना एक समय आई दोस्तों कि जब ये रेखा छेदक रेखा थी, इधर देखिए, यहाँ देखिए छेद कर रही है ना, छेद करते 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 यहाँ देखिए ऐसे आ गई। तो एक ऐसी संभावना आई दोस्तों कि क्या हो गया, जो छेदक रेखा थी वो किस रूप में बदल गई दोस्तों, स्पर्श रेखा में बदल गई। बातें समझ में आई दोस्तों अच्छी तरह से। एक पहली संभावना तो ये हो गई। दूसरी संभावना क्या है दोस्तों, स्पर्श रेखा की अवधारणा, दूसरी अवधारणा ये हो सकता है दोस्तों कि जो आपकी छेदक रेखा है, यहां देखिए जो आपकी छेदक रेखा है ए बी है, एक पॉइंट पहली बार एक पॉइंट पी और दूसरी पॉइंट क्यू पे काटती है, प्रतिच्छेद करती है। लेकिन दूसरी संभावना फिर हुई कि ये रेखा क्या हो कि पॉइंट को अपने छोड़ती चली जाए, हर बार अपने पॉइंट को, ये दोनों पॉइंट यहाँ पर देखिए कि एक पॉइंट सिर्फ हट रही थी, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए दोनों पॉइंट से हट रही है। दूसरा, और ये दोनों रेखाओं के क्या है, ये दोनों जो रेखाएं हैं आपस के बीच में क्या है आपका, समांतर है। क्या है दोस्तों, समांतर है। जब दोनों की स्थिति से हटें तो अगर इससे दो, दो सेंटीमीटर हट रहा है तो इससे भी दो सेंटीमीटर हटे, तब ये रेखाएं क्या होंगी, समांतर होंगी। तो ऐसे क्या करेंगे दोस्तों, तो एक पॉइंट मान लेते हैं भाई जहां पॉइंट पी पे प्रतिच्छेद करती थी, अब क्या करेगी, पी वन पे करेगी और यहां पर भी क्यू वन पे करेगी। यहां पर सिर्फ एक पॉइंट से हट रही थी और यहां क्या हो रही है, समांतर दोनों पॉइंटों से हट रही है। समझ में आई बातें दोस्तों। तो P1 और Q1 हो गया। दूसरी स्थिति में देखिए P2 और Q2 हो गया, ठीक है। अब तीसरी स्थिति अगर हम मान ले दोस्तों, ऐसे ही समांतर अगर जाएं तो ये क्या होगा आपका P3 point P पे एक, एक जो रेखा आपका AB है, अब कहाँ पर पॉइंट P3 पर कर रही है और यहाँ पर क्या हो रहा है, Q3 कर रही है। लेकिन अगर ऐसे ही करते जाएं दोस्तों तो एक स्थिति आएगी कि वह सिर्फ एक ही पॉइंट पे क्या करेगी, अगर ऐसे ही अगर हम प्रतिच्छेद करते जाएं दोस्तों तो ऐसे करेगी, ऐसे करेगी, ऐसे करेगी, ऐसे करेगी, और एक स्थिति ऐसी आएगी दोस्तों कि यह रेखा क्या करेगी, सिर्फ एक पॉइंट को क्या करेगी, प्रतिच्छेद करेगी। क्या करेगी, एक पॉइंट को प्रतिच्छेद कर देगी। अब मान लेते हैं वह पॉइंट क्या होगा, पी होगा। तो यह जो यहां पर छेदक रेखा थी दोस्तों, यह रेखा क्या हो गई आपका, स्पर्श रेखा में बदल गई। किसमें, स्पर्श रेखा में बदल गई। कौन, ये सभी देखिए, ये जितनी भी हैं क्या है आपकी छेदक रेखाएं हैं। क्या दोस्तों? छेदक रेखाएं हैं। लेकिन यही रेखाएं, एक ऐसी सिचुएशन आया दोस्तों, समांतर जब जा रही थी तो एक ऐसी स्थिति आई कि ये सभी रेखाएं क्या हो गई दोस्तों, स्पर्श रेखा में बदल गई। वही छेदक रेखा स्पर्श रेखा में बदल गई, क्योंकि यह स्पर्श रेखा का हमने परिभाषा क्या पढ़ा है कि ऐसी रेखा जो वृत्त के किसी एक बिंदु को प्रतिच्छेद करे या स्पर्श करे। तो यह पॉइंट अगर एक ही बिंदु को, देखिए छेदक रेखा में दो बिंदु को क्या करती है, छेद करती है, लेकिन स्पर्श रेखा में कोई एक ही पॉइंट को क्या करती है, प्रतिच्छेद या स्पर्श करते हुए चली जाती है। तो यह जो पॉइंट होगा दोस्तों ये क्या कहलाएगा, स्पर्श बिंदु कहलाएगा। और ये जो रेखा जो स्पर्श करेगी यह रेखा किसमें बदल गई दोस्तों, स्पर्श रेखा में, स्पर्श रेखा में। तो जो आपकी अवधारणा अगर आपको लिखना पड़ेगा दोस्तों तो आप लिख देंगे कि माना एक जो छेदक रेखा ए बी है या फिर एक छेदक रेखा ए बी है, वह पहली स्थिति में वह हर बार पी पॉइंट से गुजरती है, पी को हर स्थिति में पी को क्या करती है, प्रतिच्छेद करती है, और अपना जो पॉइंट क्यू है उससे थोड़ा क्या होती है, पी की ओर हमेशा घटती जाती है या फिर अग्रसर होती जाती है। तो एक ऐसी स्थिति आती है कि यही जो छेदक रेखा होती है स्पर्श रेखा में बदल जाती है। दूसरी संभावना कि यदि मैं दोनों रेखाओं क्या करूं, मतलब कि हर बार जो छेदक रेखा अपने पॉइंट से हट रही है, तो एक ऐसी स्थिति आ जाती है दोस्तों कि ये जो दोनों पॉइंट होता है दोस्तों दोनों का एक हो जाता है। और इस स्थिति में आपको देखना आपका ये मिल रहा होगा दोस्तों कि ये जो छेदक रेखा है ना, कि जजस नीचे आ रही है, इसकी जो लेंथ जो है ना वो कम होती जा रही है। देख रहे हैं ना, अगर इसको मान लेते हैं, ये पॉइंट अगर देखा जाए तो इसकी अगर जीवा मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ जीवा होगी, ये तो पूरा देखा होगी, तो ये जो लंबाई है दोस्तों कम होती जा रही है। और एक ऐसा स्थिति आ रहा है कि P और Q, क्या दोस्तों P और Q जो बिंदु है वो क्या है, एक ही बिंदु पर क्या करता है, हो जाता है। अब जैसे एक छेदक रेखा ये था, अब दोनों का पॉइंट क्या होगा, PQ, एक ही पॉइंट पर हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, छेदक रेखा की जगह पे स्पर्श बिंदु में बदल गया PQ। तो यही सब है दोस्तों। अब तीसरा चीज क्या है आपका कि बिंदु से स्पर्श खींची गई रेखाओं की संख्या, क्या दोस्तों, एक बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या, उसको देखिए। तो इस पॉइंट को बहुत ही अच्छे और समझदारी से इसको करने करिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं। पॉइंट क्या है दोस्तों कि एक बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या। तो एक बिंदु से, कोई एक बिंदु है दोस्तों वृत्त पर, एक बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या। तो ध्यान रखिएगा मैक्सिमम दो, अधिक से अधिक दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं और कम से कम एक स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। पहला पॉइंट मैंने क्या लिखा है दोस्तों, इसको समझने की कोशिश करिए। यदि बिंदु P वृत्त के अंततः इंटीरियर स्थित है, कहने का मतलब है दोस्तों कोई पॉइंट है, जैसे ये देखिए, ठीक है, ये वृत्त हो गया। अगर कोई बिंदु P वृत्त के अंदर, ये वृत्त के अंदर अगर है तो क्या है दोस्तों, तब P से जाने वाली कोई भी रेखा, तो इससे जाने वाली कोई भी अगर रेखा होगी दोस्तों, यह स्पर्श रेखा नहीं हो सकती। यह जो स्पर्श रेखा होगी, तो आपसे पूछ देगा दोस्तों बहुविकल्पी में कि कोई पॉइंट P वृत्त के अंदर है तो उससे खींची जा सकने वाली स्पर्श रेखाओं की संख्या कितनी होगी, तो कितनी होगी, जीरो हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो वही आपको बहुविकल्पी प्रश्न में पूछा जा सकता है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा। अगर कोई पॉइंट क्या है, कोई बिंदु है, मान लेते हैं बिंदु P हो गया, अब बिंदु क्या है, इस वृत्त के अगर अंदर है दोस्तों, तो इससे जाने वाली जो कोई भी जो रेखा होगी वह स्पर्श रेखा नहीं हो सकती। यह क्या होगी, छेदक रेखा होगी। क्या कहलाएगी दोस्तों, छेदक रेखा होगी। तो यही बोला दोस्तों, यदि बिंदु P वृत्त के अंततः, मतलब इंटीरियर मतलब अंदर, यहाँ अंततः का मतलब समझिएगा अंदर अगर स्थित है, तब P से जाने वाली कोई भी रेखा, तब इस पॉइंट P से जाने वाली कोई भी अगर जो रेखा होगी वह स्पर्श रेखा नहीं हो सकती, वह क्या होगी दोस्तों, छेदक रेखा होगी। ये बातें अच्छी तरह समझ में आई दोस्तों। दूसरा क्या बोला है दोस्तों, देखिए दूसरा, किसी वृत्त पर दो प्रकार से स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। अगर कोई वृत्त है दोस्तों, अगर हमको स्पर्श रेखा खींचना है तो उस पर दो प्रकार से स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। पहला क्या दोस्तों, यदि यही जो बिंदु P था अगर कहाँ हो दोस्तों, यदि यह जो पॉइंट P है दोस्तों क्या हो, अगर ये जो पॉइंट P है अगर वृत्त पर स्थित हो, वृत्त पर स्थित हो, पॉइंट P क्या है आपका, इस वृत्त पर स्थित है, है कि नहीं? तो अब इससे जाने वाली अगर कोई भी स्पर्श रेखा खींचे दोस्तों तो केवल और केवल क्या एक रेखा, भाई एक ही रेखा यहाँ से स्पर्श करके जाएगी या फिर कैसे खींचेंगे, ऐसे खींचेंगे, जाएगी ही नहीं। तो वही है दोस्तों कि यदि बिंदु वृत्त पर स्थित हो, यदि यह जो बिंदु है दोस्तों, इसको अच्छी तरह से मिटाता हूं और फिर समझने की कोशिश करिएगा। यदि अगर कोई बिंदु है, जैसे ये आपका वृत्त हो गया, यह क्या हो दोस्तों, बिंदु P है मान लेते हैं, ये कहां पर, वृत्त पर स्थित हो दोस्तों, तब बिंदु P से जाने वाली केवल एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। तो दोस्तों इस बिंदु से जाने वाली जो स्पर्श रेखा अगर हमें खींचना है दोस्तों, तो केवल और केवल कितना हम लोग खींच सकते हैं, एक स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। कितना दोस्तों, एक स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। अगर बिंदु P से है दोस्तों तो यह जो स्पर्श रेखा होगी दोस्तों कितना खींच सकते हैं, केवल और केवल केवल एक, कितना दोस्तों, केवल एक हम क्या खींच सकते हैं, स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, अगर वो बिंदु क्या है, P जो है वृत्त पर है। पहला। दूसरा यदि जो दोस्तों, यदि यह जो बिंदु है, यह जो बिंदु है अगर वृत्त के बाहर स्थित हो, क्या दोस्तों, अब मान लेते हैं कि यह वृत्त से पर हो ही ना, ये अंदर ना हो, वृत्त के बाहर, मान लेते हैं जो बिंदु यहाँ पर हो गया दोस्तों, वृत्त के अगर बाहर हो तब कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। तो यदि अगर यह दोस्तों वृत्त के बाहर स्थित हो तो दोस्तों अगर यहाँ से मान लेते हैं एक स्पर्श रेखा मैंने खींचा, एक ऐसे वृत्त को यहाँ से की गई, और दूसरा स्पर्श रेखा अगर मैं खींचना चाहूँ तो दोस्तों यहाँ से ऐसे मैं खींच सकता हूँ।
तो यदि बिंदु जो है दोस्तों, ये आपका बिंदु था, तो इस बिंदु से खींची गई जो स्पर्श रेखा हो गई दोस्तों, अगर बिंदु वृत्त के बाहर था तो खींचे जाने वाली रेखा कितनी हो गई दोस्तों? दो स्पर्श रेखा। कितनी? दो स्पर्श रेखा। अगर बिंदु दोस्तों वृत्त के अगर बाहर है तो हम लोग कितनी स्पर्श रेखा खींच सकते हैं? दो स्पर्श रेखा। तो यही हमने लिखा दोस्तों, यदि बिंदु वृत्त के बाहर स्थित है तब बिंदु पी से, तो इस बिंदु पी से जाने वाली दो स्पर्श रेखाएँ, कितनी दोस्तों? दो स्पर्श रेखाएँ संभव है। कितनी दोस्तों? अगर पूछेगा आपको बहुविकल्पी प्रश्न में पूछा सकता है कि यदि कोई बिंदु पी से वृत्त, कोई वृत्त है, वृत्त से बाहर कोई बिंदु पी है, तो उस बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं? तो हम क्या लिखेंगे दोस्तों? दो स्पर्श रेखाएँ। कितनी दोस्तों? दो स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो का जो कॉन्सेप्ट था दोस्तों इतना ही था। और इस वीडियो को अच्छे तरह से एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार देखिए, क्योंकि इस वीडियो से एक एक क्वेश्चन हर बार हर परीक्षाओं में पूछा जाता है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को जो मैंने पढ़ाया दोस्तों समझ में अच्छी तरह से आया होगा, और समझ में आया तो इसकी एक लाइक कर दीजिए, और इसकी जो एक्सरसाइज है दोस्तों मैं अगले वीडियो में सॉल्व करा दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो को हम अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे और क्वेश्चनों को। धन्यवाद।